तो किस तरीके से आप एक गूगल ट्रांसलेटर जैसी website क्रिएट कर कर मनी मेक कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, गूगल ट्रांसलेटर जैसी website क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर इस प्रॉम्प्ट का यूज़ करना है, जो कि आपको मेरे Telegram Channel पे मिल जाएगा। तो मेक श्योर आप मेरे Telegram Channel को ज्वाइन कर लें ताकि आप वहां से इस कोड को एक्सेस कर पाएँ, मीन्स इस प्रॉम्प्ट को एक्सेस कर पाएँ। पहले मैं आपको यहाँ पर प्रॉम्प्ट एक्सप्लेन करता हूँ, फिर कैसे इसका यूज़ कर कर आपको अपनी website के लिए कोड्स क्रिएट करना है उसकी जानकारी मैं आपको दूंगा। तो पहले मैं आपको यहाँ पर प्रॉम्प्ट एक्सप्लेन करता हूँ। तो सिंपली मैं यहाँ पर जाऊँगा एंड प्रॉम्प्ट मैंने यहाँ पर बनाया हिंदी लैंग्वेज में ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। तो प्रॉम्प्ट के अंदर मैंने लिखा है, मुझे एक मॉडर्न लुक की ट्रांसलेटर website बनाकर दो जो फुल्ली फंक्शनल हो। इसमें दो टेक्स्ट बॉक्स होने चाहिए, एक इनपुट के लिए और एक आउटपुट के लिए। लैंग्वेज सिलेक्शन के लिए ड्रॉप डाउन का यूज़ करो जिसमें सोर्स और टारगेट दोनों होने चाहिए, और ट्रांसलेट बटन के लिए एनिमेटेड बटन का यूज़ होना चाहिए, मोबाइल रिस्पॉन्सिव होना चाहिए। और उसके अलावा बहुत सारी बातें मैंने यहाँ पर लिखी है जो कि आप रीड कर सकते हैं। तो इसी का यूज़ कर कर मैं यहाँ पर अपनी website के लिए कोड्स क्रिएट करने वाला हूँ। तो यहाँ से मैं इस प्रॉम्प्ट को कॉपी कर लूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पर आऊँगा गूगल ए आई स्टूडियो के ऊपर एंड दोस्तों मैं यहाँ पर तीन टूल्स के माध्यम से अपनी website के लिए कोड्स क्रिएट करूँगा। जो भी website यहाँ पर अच्छे से वर्क करेगी, अच्छा आउटपुट देगी, उसी का यूज़ कर कर मैं यहाँ पर अपनी कंप्लीट website को बिल्ड करने वाला हूँ। तो तीन टूल्स मैं यहाँ पर कौन से यूज़ करने वाला हूँ, तो पहले टूल का नाम है गूगल ए आई स्टूडियो, दूसरे टूल का नाम है ChatGPT और तीसरे का नाम है DeepSeek. जिससे भी यहाँ पर मुझे बेस्ट रिजल्ट्स मिलने वाले हैं उसी के कोड्स को मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ। तीनों के ऊपर सेम प्रॉम्प्ट दूंगा और रिजल्ट यहाँ पर चेक करूंगा। कहने का मतलब क्या है, मैं यहाँ पर तीनों टूल्स को कंपेयर करने वाला हूँ और जो भी यहाँ पर बेस्ट रिजल्ट्स आपको बना कर देगा उसी का हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। तीनों में हम सेम प्रॉम्प्ट डाल देते हैं। जैसे कि मैं गूगल ए आई स्टूडियो के ऊपर जाऊंगा, इसके ऊपर अकाउंट क्रिएट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, क्रिएट प्रॉम्प्ट इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से आपको जेमिनी 2.5 प्रो इसको यूज़ कर लेना है, ये कोडिंग के लिए बेस्ट माना जाता है। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, यहाँ पर आपको अपने प्रॉम्प्ट को कॉपी एंड पेस्ट करना है, देन रन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से आपको यहाँ पर आना है, देन रन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ओके, तो मैं रन इसके ऊपर क्लिक करूँगा। अभी थोड़ा सा यहाँ पर गड़बड़ चल रहा है इसके अंदर। ओके, इस बार मैं एक बार इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ ताकि यहाँ पर ये थोड़ा एक्टिव हो जाए। ओके, फिर इसके अंदर हम प्रॉम्प्ट टाइप करेंगे। जैसे मैं यहाँ पर अपना प्रॉम्प्ट डाल दूंगा इस प्रकार से, देन रन इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अब गूगल ए आई स्टूडियो यहाँ पर क्या करेगा, प्रॉम्प्ट को एनालाइज करना स्टार्ट करेगा और बेस्ट रिजल्ट्स आपको बना कर देगा। ओके, तो यहाँ पर इसने क्या किया है, H T M L, C S S and JavaScript में मुझे यहाँ पर कोड बना कर देगा। तो यहाँ पर इसकी थिंकिंग चल रही है। जब तक इसकी थिंकिंग यहाँ पर चल रही है तब तक हम ChatGPT के ऊपर जाते हैं और सेम प्रॉम्प्ट को यहाँ पर अप्लाई कर देते हैं। तो मैं सिंपली ChatGPT के ऊपर जाऊंगा, इसके ऊपर अकाउंट क्रिएट कर लेना है, सेम प्रॉम्प्ट को यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे, रीजन इसके ऊपर क्लिक कर देंगे, देन सेंड इसके ऊपर क्लिक कर देंगे।
अब ChatGPT भी यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा, यहाँ पर आपकी प्रॉम्प्ट को एनालाइज करना स्टार्ट कर देगा और उसी के अनुसार ही आपको यहाँ पर प्रॉम्प्ट बना कर दे देगा, जो कि इसने करना भी स्टार्ट कर दिया। अब DeepSeek के ऊपर जाएंगे, सेम इसी प्रकार से यहाँ पर प्रॉम्प्ट को कॉपी एंड पेस्ट करेंगे, देन डीप थिंक इसके ऊपर क्लिक करेंगे, देन सेंड इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अब DeepSeek भी यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा और बेस्ट रिजल्ट्स आपके लिए यहाँ पर बनाना स्टार्ट कर देगा। तो यहाँ पर भी इसने भी काम करना स्टार्ट कर दिया है। अब देखते हैं तीनों यहाँ पर कैसे कोड्स बनाते हैं। जैसे कि यहाँ पर गूगल ए आई स्टूडियो ने कोड्स बनाना स्टार्ट कर दिया है और कंप्लीट कोड्स भी यहाँ पर रेडी कर लिया है। तो यहाँ पर मैं इनके कोड्स को चेक करूँगा और देखूँगा कैसी website मेरी यहाँ पर बन रही है, कैसा उसका इंटरफेस है, वर्किंग है या नहीं, वो भी सब हम यहाँ पर चेक करने वाले हैं। तो पहले इसने यहाँ पर एच टी एम एल कोड बनाए हैं, तो यहाँ से मैं इसके एच टी एम एल कोड को कॉपी कर लूँगा। उसके बाद मैं इस website के ऊपर आऊँगा जिसका नाम है कोड पेन डॉट आई ओ, काफ़ी तगड़ी website है। इसके माध्यम से हम यहाँ पर अपने कोड्स को चेक करने वाले हैं, कोड्स यहाँ पर वर्क कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं और कैसा लुक हमें यहाँ पर मिलेगा, सब कुछ आपको यहाँ पर इस website के माध्यम से पता लग जाता है। तो आपको इसके ऊपर आना है, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। अब आपको यहाँ पर आना है, गो make money इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एच टी एम एल का ऑप्शन दिखाई देगा, तो यहाँ पर आपको अपने कोड्स को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। अगेन यहाँ पर जाएंगे, यहाँ से हम सी एस एस कोड को कॉपी कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर आऊँगा एंड यहाँ से मैं सी एस एस कोड को कॉपी करने वाला हूँ। तो यहाँ पर इसका कोड मिल चुका है, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। अगेन कोड पेन के ऊपर आऊँगा, सी एस एस के अंदर सी एस एस वाले कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा एंड जावा वाले कोड के अंदर जावा वाले कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे ताकि मेरी website यहाँ पर फुल्ली फंक्शनल हो जाए। तो यहाँ से मैंने जी एस कोड को कॉपी कर लिया है। अब मैं यहाँ पर आऊँगा एंड यहाँ पर इसको कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। तो इस प्रकार से मेरी website यहाँ पर बनकर रेडी हो चुकी है, जिसका लुक आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। नाम इसका यहाँ पर क्या रखा गया है, मॉडर्न ट्रांसलेटर। यहाँ पर फ्रॉम है और टू है, मतलब फ्रॉम का मतलब क्या है, यहाँ पर जो भी हमारी फ्रॉम में लैंग्वेज होगी जिससे हम ट्रांसलेट करवाना चाहते हैं वो यहाँ पर आ जाएगा। टू में हमें यहाँ पर रिजल्ट मिल जाएगा। ओके, यहाँ पर हम अपना ट्रांसलेटेड टेक्स्ट डाल देंगे, यहाँ पर मुझे रिजल्ट मिल जाएगा। ट्रांसलेट पर क्लिक करने रिजल्ट मिल जाएगा और यहाँ पर हम हिस्ट्री को देख सकते हैं। ओके, अब मैं चेक करता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर हिंदी का एक स्लैंग उठा लेता हूँ और चेक करता हूँ कि यहाँ पर ये वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो मैं यहाँ पर इसको कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा, देन ट्रांसलेट इसके ऊपर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर भाई गूगल ए आई स्टूडियो के माध्यम से जो हमने यहाँ पर ट्रांसलेट ट्रांसलेटर क्रिएट किया है वो तो भाई वर्क नहीं कर रहा है। ओके, तो यहाँ पर तो ये वर्क नहीं कर रहा है। तो गूगल ट्रांसलेटर्स जो हमने यहाँ पर क्रिएट किया गूगल ए आई स्टूडियो के माध्यम से वर्क नहीं कर रहा है, तो उसको हम यहाँ पर नेगलेक्ट कर देंगे। अब इसके बाद हम जाएंगे ChatGPT के ऊपर। ओके, अब इसका कोड हम यहाँ पर देखते हैं कैसा कोड इसने यहाँ पर क्रिएट किए हैं। तो यहाँ पर इसने तीनों डिफरेंट डिफरेंट कोड क्रिएट कर दिए हैं। ठीक है, तीनों अलग अलग कोड यहाँ पर क्रिएट किए हैं। उसके अलावा इसने यहाँ पर कुछ अन्य बातें भी यहाँ पर ऐड की हैं। चलो देखते हैं यहाँ पर क्या इसने बनाया है। ओके, तो यहाँ पर मैंने इसके एक अन्य वर्जन बनाया था जहाँ पर सिंगल कोड बनाया, मैं उसी को देखने वाला हूँ। तो इसका दूसरा वर्जन मैंने यहाँ पर क्रिएट कर रखा था। देखो यहाँ पर सिंगल कोड बना है मेरा, मैं इसको चेक करूँगा क्योंकि सिंगल कोड काफ़ी बेस्ट होता है। ओके, तो मैं सिंगल कोड को यहाँ पर चेक करने वाला हूँ कैसा यहाँ पर वर्क करता है। तो यहाँ से इसको मैं कॉपी कर लूँगा, अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, अगेन मैं होम पेज के ऊपर जाऊँगा ताकि कुछ भी यहाँ पर गड़बड़ ना हो, क्या पता दूसरा कोड यहाँ पर इसको इन्फ्लुएंस कर दे, तो इसलिए मैं अगेन होम पेज के ऊपर गया हूँ। सिंगल कोड को मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा एंड यहाँ पर हम इसके रिजल्ट को चेक करेंगे। देखो कुछ इस प्रकार से website मेरी यहाँ पर बनकर रेडी हो गई है, है ना। यहाँ पर ड्रॉप डाउन मेन्यू भी है जिसके अंदर आपको लैंग्वेज दिखाई दे रही है। यहाँ पर आप अपनी दूसरी लैंग्वेज को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर हिंदी को चूज़ कर लेता हूँ एंड मुझे इंग्लिश में रिजल्ट यहाँ पर चाहिए। ओके, तो यहाँ पर मैं अपना टेक्स्ट डालने वाला हूँ। जैसे हिंदी के अंदर मैं ये वाला जो मैंने वर्ड बना रखा है इसको मैं यहाँ पर डालूंगा इस प्रकार से, ठीक है। एंड यहाँ मैं ट्रांसलेट इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा और यहाँ पर मुझे ट्रांसलेट का रिजल्ट मिल चुका है। हिंदी में लिखा है मेरा नाम अनूप है और यहाँ पर आ गया my name is Anup. Okay, अब मैं इसकी हिस्ट्री भी चेक करूंगा कि हिस्ट्री यहाँ पर आई कि नहीं है, तो हिस्ट्री भी यहाँ पर आ चुकी है। काफ़ी अच्छे से यहाँ पर कोड वर्क कर रहा है। कहने का मतलब क्या है, ChatGPT से मैंने यहाँ पर जो ट्रांसलेटर की website क्रिएट की है काफ़ी अच्छे से यहाँ पर वर्क कर रही है। अब मैं यहाँ पर DeepSeek का रिजल्ट भी चेक करने वाला हूँ, तो मैं DeepSeek के ऊपर जाऊँगा। ओके, एंड यहाँ पर इसने भी एक सिंगल कोड ही क्रिएट किया है, काफ़ी अच्छा होता है single code. Okay, and DeepSeek की अच्छी बात क्या है कि आप इसके कोड को यहीं पर ही चेक कर सकते हैं। आपको इसके लिए कोड पैन के ऊपर नहीं जाना है। यहाँ पर आपको रन एच टी एम एल का ऑप्शन दिखाई देता है, इसके माध्यम से आप यहीं पर ही चेक कर सकते हैं कोड आपका वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, रन एच टी एम एल इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। कुछ इस प्रकार से मेरा यहाँ पर लुक बन चुका है, काफ़ी प्रीमियम लुक यहाँ पर मुझे नज़र आ रहा है। यहाँ से लैंग्वेज आ रही है, यहाँ पर अदर लैंग्वेज आ रही है। तो यहाँ पर मैं अपना टेक्स्ट डाल देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं हिंदी वाला टेक्स्ट इस प्रकार से डाल दूँगा। ओके, अब मैं यहाँ पर ट्रांसलेट इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो ट्रांसलेट यहाँ पर भी हो रहा है और यहाँ पर इसकी हिस्ट्री भी दिखाई दे रही है। ओके, काफ़ी अच्छे से कोड यहाँ पर वर्क कर रहा है। इसका एक दूसरा वर्जन मैंने यहाँ पर क्रिएट किया था, उसको मैं यहाँ पर चेक करता हूँ। देखो इसका लुक थोड़ा प्रीमियम नज़र आ रहा है ना, तो इसको मैं यूज़ करने वाला हूँ इस कोड को, ठीक है। DeepSeek की मैंने एक और बार ट्राई किया था, काफ़ी प्रीमियम लुक मुझे यहाँ पर मिला था, तो इसी को मैं यूज़ करने वाला हूँ अपनी website को बनाने के लिए। तो कहने का मतलब ये है कि हम यहाँ पर DeepSeek का यूज़ करने वाले हैं अपनी ट्रांसलेटर website को क्रिएट करने के लिए। काफ़ी प्रीमियम लुक भी है और काफ़ी अच्छे से वर्क भी कर रहे हैं। तो इसी के कोड को यूज़ कर कर हम यहाँ पर अपनी website को क्रिएट करेंगे। तो यहाँ से मैं इसके पूरे कोड को कॉपी कर लूँगा। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में आपको जाना है Blogger के ऊपर और Blogger के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, न्यू ब्लॉग इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपनी website का नेम दे देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर website का नेम रख देता हूँ। जैसे कि मेरे यहाँ पर नेम क्या था, पहले चेक करता हूँ नेम क्या था यहाँ पर, मॉडर्न ट्रांसलेटर। तो website का नाम भी मैं यहाँ पर क्या रखने वाला हूँ, मॉडर्न ट्रांसलेटर। इस प्रकार से यहाँ पर इसका हम नाम रख देंगे।
ठीक है, मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ, ऐसा आपको नाम रख लेना है। फिर नेक्स्ट इसके ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको इसके कस्टम डोमेन को डाल देना है और website आपके यहाँ पर बनकर रेडी हो जाएगी, जो कि ऑलरेडी मैंने यहाँ पर बना रखी है, तो मैं दोबारा website को यहाँ पर नहीं बना रहा हूँ। जैसे ही आपकी website यहाँ पर क्रिएट हो जाए उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, थीम इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको यहाँ पर आना है, यहाँ से आपको सेकंड जनरेशन इसको चूज़ कर लेना है, फिर एडिट एच टी एम एल इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको इसको कॉपी करना है, डिलीट कर देना है और जो कोड आपने यहाँ से कॉपी किए थे ना उसको आपको यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देना है, देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक है, तो मैं सेव इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा और कोड मेरे यहाँ पर क्या हो जाएंगे, सेव हो जाएंगे। उसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, थोड़ा सेव नहीं हो रहा है, पहले मैं इसको यहाँ पर सेव कर देता हूँ इस प्रकार से। ठीक है, तो यहाँ पर पहले हम इसको सेव कर देते हैं, तो सेव यहाँ पर हो जाएगा अपना आप ये। ठीक है, तो इस प्रकार से यहाँ पर आपको अपने कोड को सेव कर देना है। अब मैं उसके बाद चेक करूँगा कोड यहाँ पर सेव हुए कि नहीं है और website मेरी कैसी दिखाई दे रही है। तो मैं वी ब्लॉग इसके ऊपर क्लिक करूँगा, यू कैन सी कोड मेरे सेव हो चुके हैं और website का लुक कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आ रहा है। ओके, अब मैं यहाँ पर ये भी चेक करने वाला हूँ website यहाँ पर वर्क कर रही है कि नहीं कर रही है। तो अगेन मैं यहाँ पर इसको कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा यहाँ पर, है ना, फिर ट्रांसलेट इसके ऊपर क्लिक करूँगा, रिजल्ट यहाँ पर आ रहा है और हिस्ट्री यहाँ पर आ रही है। ओके, तो website यहाँ पर वर्क कर रही है। अब हम अपनी website को monetize करेंगे ताकि हम अपनी website से अर्निंग स्टार्ट कर सकें। काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसलिए आप यहाँ पर वीडियो को देख रहे हैं। तो website को monetize करने के लिए आप यहाँ पर बहुत सारे ऐड नेटवर्क्स का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप अपनी website को गूगल एडसेंस से अप्रूव करवा सकते हैं। website क्रिएट करना है, ट्रैफिक लेके आना है, फिर गूगल एडसेंस के लिए आपको अप्लाई करना है। अगर आपको अप्रूवल मिल जाता है तो आपकी website के ऊपर गूगल एडसेंस की ऐड दिखनी स्टार्ट हो जाएगी। पर गूगल एडसेंस का अप्रूवल लाना इतना आसान नहीं है। तो उस केस में आपको यहाँ पर क्या करना है, उस केस में आपको यहाँ पर Adsterra इसका यूज़ करना है, इसके ऊपर अकाउंट क्रिएट करना है, पब्लिशर अकाउंट क्रिएट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी website को सबमिट कर देना है। तो ऐड website इसके ऊपर क्लिक करना है, website का एड्रेस डालना है, कैटेगरी डालना है, ऐड इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस तरीके से आपकी website यहाँ पर ऐड हो जाएगी। जैसे ही आपकी website यहाँ पर ऐड होगी उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, यहाँ से आपको अपनी ऐड यूनिट को क्रिएट कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर ऐड यूनिट इसको क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है ना। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, जो भी ऐड यूनिट आप यहाँ पर क्रिएट करेंगे वो एक्टिव नजर आएगी। फिर गेट कोड इसके ऊपर क्लिक करना है, यहाँ से आपको अपनी website के कोड को कॉपी कर लेना है, अगेन इसके ऊपर आना है, एडिट एच टी एम एल इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको बॉटम में जाना है, यहाँ पर आपको स्क्रिप्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपने कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है, देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब हम यहाँ पर चेक करेंगे कि हमारी website के अंदर ऐड दिखाई दे रही है कि नहीं दिखाई दे रही। मैं यहाँ पर रिफ्रेश इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा, जो भी ऐड यहाँ पर हमने ऐड की वो इस प्रकार से यहाँ पर दिखाई देगी। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर क्या करना है, अपनी website के अंदर जितना हो सके उतनी एड्स को ऐड कर देना है, ताकि जितना ट्रैफिक आपकी website के ऊपर आएगा वो एड्स के ऊपर भी दिखाई देगा एंड वहाँ से आपकी अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर आपकी अर्निंग दिखाई देगी। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर अपनी ट्रांसलेटर website क्रिएट करना है, उसको monetize कर लेना है। और ट्रैफिक की बात करें तो काफ़ी तरीके से आप अपनी website पर ट्रैफिक ला सकते हैं। तो पहला तरीका तो गूगल का, तो आपको अपनी website के लिए बैकलिंक्स क्रिएट करना है, सोशल मीडिया पर शेयर करना है, ताकि आपकी website की अथॉरिटी बने, website आपकी गूगल पर रैंक करे और वहाँ से आपको ट्रैफिक मिलना स्टार्ट हो जाए। नहीं तो आप यहाँ पर सोशल मीडिया का यूज़ कर सकते हैं, बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर अपनी website को शेयर कर सकते हैं एंड वहाँ से भी आप ट्रैफिक प्राप्त कर सकते हैं। नहीं तो आपको हमारे चैनल के ऊपर जाना है, प्लेलिस्ट के सेक्शन के ऊपर जाना है, Free Traffic की आपको यहाँ पर बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी, उनको देखना है, उसके ऊपर इस website को प्रमोट करना है एंड वहाँ से भी आपको ट्रैफिक मिलना स्टार्ट हो जाएगा, जिसके माध्यम से आप यहाँ पर अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। I hope आपको आज का मेथड समझ आया होगा कैसे आपको एक ट्रांसलेटर website क्रिएट करना है, वो भी आपको समझ में आएगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के ऊपर कम से कम हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ, ताकि इसी टाइप का औसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।